नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Sawan Krishna Paksha की Dwadashi तिथि आज। Bihar के चार पुलिस अधिकारियों को केंद्रीय गृह मंत्री मेडल। अब हर सप्ताह होगी जिलों के साथ योजनावार विशेष समीक्षा। AIIMS निर्माण को लेकर तेजस्वी को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री का जवाब। बच्चों के teddy bear से अंग्रेजी शराब बरामद। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Sawan Krishna Paksha की Dwadashi तिथि आज। आज यानी कि 13 अगस्त को सावन महीने की कृष्ण पक्ष की Dwadashi तिथि है। बता दें कि स्थिति पर शुभ ग्रह शुक्र का अधिकार है। मालूम हो कि स्थिति को लेकर ऐसी धारणा है कि आज का दिन दान देने के लिए काफी अच्छा दिन है। आज के दिन चंद्रमा मिथुन राशि और आर्द्रा नक्षत्र में रहेगा। यह नक्षत्र मिथुन राशि में छह चालीस से लेकर नौ डिग्री तक विस्तार लिया हुआ है। आज आज के दिन पाँच छत्तीस से आठ तेरह तक राहु काल रहेगा। ऐसे में कोई शुभ कार्य करना हो तो शब्द से परहेज करना ही अच्छा रहेगा। Bihar के चार पुलिस अधिकारियों को केंद्रीय गृह मंत्री मेडल। Bihar पुलिस की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार आपराधिक मामलों के बेहतर इन्वेस्टिगेशन यानी अनुसंधान के लिए Bihar के चार पुलिस पदाधिकारियों, जिनमें तीन आईपीएस अधिकारी और एक Bihar पुलिस सेवा के अधिकारी शामिल है, उन्हें केंद्रीय गृह मंत्री मेडल से सम्मानित किया गया है। बता दें कि जिन चार पदाधिकारियों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है उनमें आईपीएस जयंत कांत, कार्तिकेय शर्मा, संतोष कुमार और डीएसपी राकेश कुमार के नाम शामिल हैं। मालूम हो कि वर्तमान में आईपीएस जयंत कांत चंपारण क्षेत्र के डीआईजी हैं, तो वहीं कार्तिकेय शर्मा शेखपुरा के एसपी, संतोष कुमार एटीएस के एसपी और राकेश कुमार मुंगेर के एसडीपीओ हैं। अब हर सप्ताह होगी जिलों के साथ योजनावार विशेष समीक्षा। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल के द्वारा राज्य के सभी जिलों के डीटीओ, एमवीआई और ईएसआई को अपने कार्यों और योजनाओं में तेजी लाने का निर्देश दिया गया है, क्योंकि अब 15 अगस्त के बाद से परिवहन विभाग की योजना में कार्यों में और प्रगति लाया जा सके, इसके लिए हर सप्ताह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से योजनावार विशेष समीक्षा बैठक की जाएगी, जिसमें बॉटम सात में रहने वाले जिलों की किसी खास योजना कार्यों की प्रगति की समीक्षा की जाएगी। मालूम हो कि इस दौरान परिवहन सचिव के द्वारा सभी जिलों के जिला परिवहन पदाधिकारी को यह भी निर्देश दिया गया है कि हिट एंड रन सड़क दुर्घटना मामले में आए आवेदनों का समय पर निपटारा किया जाए ताकि दुर्घटना से पीड़ित आश्रितों को मुआवजे का लाभ मिल सके। वहीं अब सड़क सुरक्षा नियमों का अनुपालन कराने के तहत Bihar की राजधानी पटना के अलावा राज्य के अन्य सभी जिलों में विशेष रूप से हेलमेट जांच अभियान चलाया जाएगा और साथ ही सभी जिलों का हेलमेट सर्वे भी कराया जाएगा। ऐसे में जिन जिलों में हेलमेट धारण का प्रतिशत कम होगा वहां जांच की सख्ती और बढ़ाई जाएगी। वहीं परिवहन सचिव के द्वारा यह भी कहा गया है कि जिलों में ड्राइविंग लाइसेंस और वाहन रजिस्ट्रेशन के लंबित मामलों को अविलंब निपटारा किया जाए ताकि लोगों को ड्राइविंग लाइसेंस और वाहन रजिस्ट्रेशन के लिए ज्यादा इंतजार न करना पड़े। स्वतंत्रता दिवस को लेकर Patna airport पर Red alert जारी। स्वतंत्रता दिवस को लेकर पूरे Bihar को अलर्ट मोड में रखा गया है, जिसमें Bihar की राजधानी पटना में स्थित Patna airport भी शामिल है। बता दें कि यहाँ Red alert जारी कर दिया गया है और यहाँ आने वाले यात्रियों की तलाशी ली जा रही है ताकि कोई अन्य तरह की गतिविधियां उत्पन्न न हो पाए। मालूम हो कि यात्रियों के हैंडबैग भी ओपन कर तलाशी लिए जा रहे हैं। इसके साथ ही यात्रियों के बेल्ट और जूते की भी तलाशी ली जा रही, जिस वजह से पहले जहां यात्रियों को चेकिंग के दौरान एक से दो मिनट का समय लगता था, तो वहीं अब यह समय बढ़कर तीन से पाँच मिनट तक हो गया है। इन सब के अलावा सुरक्षा को देखते हुए सीआईएसएफ की ओर से भी अपनी सुरक्षा को बढ़ा दी गई है और एयरपोर्ट के भीतर रनवे से लेकर सभी जगह पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। बता दें कि बिहार पुलिस मुख्यालय की ओर से बिहार की राजधानी पटना समेत अन्य सभी जिलों को विशेष सतर्कता बरतने का निर्देश दिया गया है। एम्स निर्माण को लेकर तेजस्वी को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री का जवाब। एक तरफ जहां बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा दरभंगा में एम्स खोलने की बात को लेकर कहा जा रहा था कि पीएम मोदी दरभंगा में एम्स खुलवाने का झूठा श्रेय ले रहे हैं, जबकि इसकी हकीकत कुछ और ही है। उन्होंने सफेद झूठ बोला है। तेजस्वी यादव ने कहा कि इसके लिए केंद्र सरकार को चिट्ठी भी लिखी गई थी। बता दें कि अब तेजस्वी यादव के इसी बयान और चिट्ठी पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा उन्हें जवाब देते हुए कहा गया है कि हम बिहार में एम्स बनाने के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार में राजनीति नहीं होती बल्कि विकास की राजनीति होती है। मोदी सरकार की ओर से उन्नीस सितंबर दो हज़ार बीस को ही दरभंगा एम्स बनाने की अनुमति दे दी गई थी। इसके बाद बिहार सरकार ने तीन नवंबर दो हज़ार इक्कीस को पहले जमीन दी थी, इसलिए तेजस्वी यादव राजनीति से बाहर निकलिए और इनके लिए उचित जगह दीजिए। हमारी नीयत बिल्कुल साफ है, जगह मुहैया कराएं, हम एम्स का निर्माण करा देंगे। बच्चों के teddy bear से अंग्रेजी शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। एक तरफ जहां तस्करों के द्वारा शराब तस्करी के नए नए तरीकों का इजाद किया जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर उत्पाद विभाग की टीम की ओर से इन पर नकेल कसने की जी तोड़ कोशिश की जाती है। बता दें कि ताजा मामला छपरा के मांझी बॉर्डर से है, जहां पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश से आ रही एक ऑटो में बच्चों के teddy bear से उत्पाद विभाग की पुलिस के द्वारा इक्कीस टेट्रा पैक और बारह पीस के अवैध अंग्रेजी शराब बरामद किए गए हैं। बता दें कि teddy bear पांच साल के एक बच्चे को दिया गया था, इसलिए उत्पाद विभाग की पुलिस के द्वारा उन बच्चों के साथ यात्रा कर रहे उसके चाचा को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और बच्चे को दूसरे अभिभावक को बुलाकर सौंप दिया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद अधीक्षक रजनीश कुमार के द्वारा दी गई है। बिहार के इस नहर में मिली पचपन किलो की विशाल मछली। बिहार के सिवान जिले स्थित रघुनाथपुर प्रखंड के करसर गांव से होकर गुजरने वाली नहर में एक बड़ी मछली मिली है, जिसकी लंबाई पाँच फीट और उसका वजन पचपन किलो है। मालूम हो कि ऐसा बताया जा रहा है कि तीन साल पहले भी सिवान में इस प्रकार की बड़ी मछली मिल चुकी है। आमतौर पर इस तरह की मछलियां समुद्र में पाई जाती हैं। जानकारों के मुताबिक इस मछली को गोइटा मछली के नाम से जाना जाता है। यह मछली नेपाल के पहाड़ी नदियों से निकल कर आई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार मछली को नदी से बाहर निकालने के बाद उसे फिर दूसरे नदी में छोड़ दिया गया। लोगों को माने तो यह मछली किसी नदी से नहर में आई थी, क्योंकि नहर में इतनी बड़ी मछलियां नहीं पाई जाती। Gadar दो में नजर आ रहे पटना के अभिषेक। सनी देओल और अमीषा पटेल की फिल्म Gadar दो में बिहार की राजधानी पटना के अभिषेक शर्मा भी नजर आ रहे हैं। बता दें कि Indian Institute of Architect Bihar chapter के अध्यक्ष अभिषेक ने इस फिल्म में वाहिद खान नाम का किरदार निभाया है और वह एक भारतीय मुसलमान है।
इस फिल्म में वह अपने किरदार को लेकर बताते हैं कि वह भारत में मुसलमान के खुशहाल जीवन को दिखा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले अभिषेक शर्मा देशवा, सिंह साहब द ग्रेट, सुपर तीस आदि फिल्मों में अभिनय कर चुके हैं। वहीं अब वह बहुत जल्द ही रवि किशन के साथ वेब सीरीज वकालतनामा और बिहारी कलाकारों से सजी वह अकेली थी में नजर आने वाले हैं। नौकरी के बदले जमीन मामले में बढ़ी लालू की मुश्किलें। रेलवे में नौकरी के बदले जमीन लिए जाने के मामले की जांच सीबीआई की ओर से तेजी कर दी गई है। ऐसे में अब लालू यादव की मुश्किलें बढ़ गई हैं। बता दें कि इस मामले को लेकर सीबीआई की ओर से दानापुर डिवीजन में काम करने वाले छह कर्मचारियों से पूछताछ की जाएगी। इन्हें पूछताछ के लिए तलब भी किया गया है, जिसमें से पटना जंक्शन पर तैनात अजय राय को चौदह अगस्त को दिल्ली जाना है, तो वहीं बिहटा स्टेशन पर तैनात अमित कुमार को सोलह अगस्त और पटना जंक्शन पर पदस्थापित अशोक राय और आरा स्टेशन पर तैनात अमित कुमार राय को सत्रह अगस्त को दिल्ली जाना है। वहीं पटना जंक्शन पर तैनात हरिनाथ राय को 19 अगस्त और झाझा स्टेशन के सुमन कुमार को 30 अगस्त को पूछताछ के लिए दिल्ली जाना है। इस दौरान इन सभी कर्मचारियों को अपने साथ ID, education document, PAN card और सरकारी प्रमाण पत्र लेकर जाना होगा, जिसकी वहां सीबीआई की ओर से जांच की जाएगी। बिग बॉस फिनाले से पहले Elvish Yadav को मिल रहा Bihar के दो नेता का साथ। हिंदी फिल्म के अभिनेता सलमान खान द्वारा होस्ट किए जाने वाले show Bigg Boss OTT season दो के ग्रैंड फिनाले में अब बस कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। ऐसे में सभी अपने अपने पसंदीदा कंटेस्टेंट को वोट करने में लगे हुए हैं। इसी कड़ी में कंटेस्टेंट Elvish Yadav को भी Bihar की सियासत के दो प्रतिद्वंदी राजद और भाजपा का साथ मिल गया है। दरअसल राजद नेता व Bihar सरकार में जलवायु एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव और Bihar बीजेपी प्रवक्ता निखिल आनंद के द्वारा Elvish Yadav को सपोर्ट करते हुए उनके लिए वोट करने की मांग की गई है। मालूम हो कि इन दोनों नेताओं ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट के माध्यम से लोगों से अपील की है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिग बॉस ओटीटी सीजन दो के फाइनल में पब्लिक वोटिंग से विजेता तय किया जाएगा, जो कि 14 अगस्त को आयोजित किया जाने वाला है। इस दिन शो को अपना विनर मिल जाएगा। मालूम हो कि अभिषेक मल्हान और Elvish Yadav के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है। Bihar के खगड़िया जिले से आने वाले दंपति को पीएमओ से आया बुलावा। Bihar के खगड़िया जिले के अलौली प्रखंड के रहने वाले एक मछली पालक दंपति अर्जुन मुखिया और जीरा देवी को दिल्ली में आयोजित होने वाले स्वतंत्रता दिवस समारोह में शामिल होने के लिए प्रधानमंत्री कार्यालय से आमंत्रण भेजा गया है और इसके साथ ही उनके लिए फ्लाइट की दो टिकट भी भेजी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जीरा देवी और अर्जुन मुखिया के द्वारा प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का लाभ उठाते हुए अपने घर पर ही मछली पालन का काम शुरू किया कर दिया था। मालूम हो कि इस योजना के तहत सूक्ष्म बायोफ्लोक टैंक का अधिष्ठापन को लेकर सरकार की ओर से चार लाख पचास हजार रुपए अनुदान के रूप में मिले थे। आज की तारीख में अर्जुन मुखिया और जीरा देवी का परिवार मछली पालन के जरिए न केवल अपने परिवार का बेहतर तरीके से भरण पोषण कर रहा है, बल्कि आर्थिक रूप से भी सबल हो रहे हैं। यही कारण है कि उन्हें पीएमओ की ओर से बुलावा भेजा गया है।
स्वतंत्रता दिवस पर राजधानी में कड़ी सुरक्षा। Bihar की राजधानी पटना में स्वतंत्रता दिवस को लेकर कड़ी सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। मालूम हो कि पटना में 1100 से अधिक सुरक्षाकर्मी की तैनाती की गई है, जो कि 24 घंटे काम करेंगे। वहीं गांधी मैदान में साठ हजार वर्ग फीट में दर्शन दीर्घा तैयार किया जा रहा है, जिसके ऊपर वाटर प्रूफ शेड का भी निर्माण किया जाएगा। मालूम हो कि 15 अगस्त को लेकर पुलिस मुख्यालय के द्वारा राज्य के सभी जिलों में विशेष सतर्कता बरतने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही नक्सल प्रभावित एवं संवेदनशील इलाकों में तैनाती को लेकर अतिरिक्त पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति भी की गई है। सुरक्षा व्यवस्था में जिला पुलिस बल के साथ Bihar सशस्त्र पुलिस बल, महिला और लाठी बल भी लगाया गया है। इसके अलावा गांधी मैदान में होने वाले राजकीय समारोह में भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। गठबंधन इंडिया पर चिराग पासवान का हमला। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई के सांसद चिराग पासवान के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर आरोप लगाते हुए कहा गया है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, कांग्रेस नेता राहुल गांधी और अन्य विपक्षी दलों के साथ मिलकर देश का विभाजन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इन लोगों ने जो इंडिया गठबंधन बनाया है उसमें बीच-बीच में डॉट है, क्योंकि इन सभी के मन में खोट है। इसके साथ उन्होंने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा कि 2020 में ही जनता ने विदाई दे दी थी, लेकिन दूसरे की ताकत पर लोकसभा की इतनी सीट जीत लिए गए, पर उन्हें 2024 में अपनी ताकत का एहसास हो जाएगा। विपक्षी दल के नेता भागकर मणिपुर तो जाते हैं, लेकिन राजस्थान नहीं जाते, क्योंकि वहां जाने के लिए उनके पास फुर्सत नहीं है। वेस्ट बंगाल की ओर भी कभी रुख नहीं करते। नीतीश जी के राज में सैकड़ों करोड़ों का पुल पानी और हवा में बह जाता है, चूहे बांध कुतर जाते हैं। यशस्वी जायसवाल ने तोड़ा रोहित शर्मा का ये बड़ा रिकॉर्ड। बीते दिन वेस्टइंडीज के खिलाफ खेले गए चौथे टी ट्वेंटी मैच में भारतीय टीम की ओर से 9 विकेट से जीत हासिल की गई और इस जीत के साथ ही अब भारत ने इस सीरीज में 2-2 की बराबरी कर ली है। मालूम हो कि बीते दिन हुए इस मैच में युवा बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल ने नाबाद चौरासी रन बनाए, जिसके बाद उन्हें प्लेयर ऑफ the match चुना गया। इस दौरान उन्होंने अपने नाम कई रिकॉर्ड भी दर्ज किए हैं, जिनमें अब वह 21 वर्ष और 227 दिन की उम्र में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में अर्धशतक लगाने वाले भारत के सबसे युवा सलामी बल्लेबाज बन गए हैं। इसके साथ ही वह खेल के सबसे छोटे प्रारूप में भारत की ओर से अर्धशतक लगाने वाले कुल चौथे सबसे युवा बल्लेबाज बने हैं। वहीं यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल के बीच पहला विकेट के लिए एक सौ पैंसठ रनों की साझेदारी हुई थी, जो कि टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में वेस्टइंडीज के खिलाफ सबसे बड़ी ओपनिंग साझेदारी है। इससे पहले रोहित और केएल राहुल ने 135 रन की साझेदारी की थी। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार पाँच रुपये प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव शून्य दो रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव सात पाँच रुपये प्रति लीटर है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपये और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ आठ रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल की रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपये प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव चार पाँच रुपये प्रति लीटर है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्लाह पलवी, मनीष सिंह, उमेश सिरसिदेव, नुन्नू गोलू कुमार, कमलेश शर्मा, रंजीत मिश्रा, संजीत कुमार सुमन, शिवम कुमार मिश्रा, मोहम्मद सकीर हुसैन, रविशंकर, मोटू रंगीला, मोहम्मद अफजल मंसूरी, राजकिशोर महतो, गोनर शर्मा, रोशनी खातून। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप 15 अगस्त को किस अंदाज में मनाते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news। और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।